हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप लोग ग्रेजुएशन कर रहे हैं, चाहे बीए हो, चाहे बीएससी हो, चाहे B.COM हो, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आगे पीजी करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट करना चाहते हैं, एम मास्टर डिग्री करना चाहते हैं, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है। क्योंकि मास्टर डिग्री में एडमिशन लेने के लिए किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आप मास्टर डिग्री कर रहे हैं तो मास्टर डिग्री में एडमिशन लेने के लिए आपको एक एग्ज़ाम पास करना होगा। पहले क्या होता था, मार्क्स के आधार पर एडमिशन हो जाता था मास्टर डिग्री में, लेकिन अब आपको अगर मास्टर डिग्री में एडमिशन लेना है, चाहे एमए करना है, चाहे एमएससी करना है, चाहे M.COM करना है, जिसको पीजी भी बोलते हैं, तो उसके लिए आपको एक एग्ज़ाम पास करना होगा। तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर है और इसको सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले पायदान पर आप रखें और सबसे ज़्यादा तवज्जो दो कि दे, क्योंकि अगर आप अभी मिस कर गए तो आप फिर पीजी में एडमिशन नहीं ले पाएंगे। क्योंकि इस साल 2023 में ऐसा था कि पीजी में बिना cuet का एग्ज़ाम लिखे लोगों का एडमिशन हुआ, क्योंकि पहली बार था तो समझ नहीं आ रहा था। इस बार दूसरी बार है, चांस नहीं देगा आपको। तो cuet का नोटिफिकेशन आ चुका है। अगर आप अभी, चूँकि विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में अगर हैं तो सेमेस्टर फाइव का एग्ज़ाम नहीं हुआ है, और बाकी Jharkhand के अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ है जिसमें B B M Q Dhanbad में अगर आप हैं तो चाहे Jharkhand के किसी भी यूनिवर्सिटी में हो या देश के किसी यूनिवर्सिटी में, बिहार के किसी यूनिवर्सिटी में आप हो, तो यूनिवर्सिटी में सारे स्टूडेंट के लिए जिनका इस बार ग्रेजुएशन कंप्लीट होने वाला है, जिनका B A, B S C, B com complete होने वाला है 2024 में, उनके लिए बहुत बड़ी खबर है। और ये सारे यूनिवर्सिटी के लिए, देश के जितने यूनिवर्सिटी सबके लिए नोटिफिकेशन है कि उन्हें अब मास्टर डिग्री करने के लिए, पीजी करने के लिए एक एग्ज़ाम पास करना होगा जिसका नाम है cuet। कौन सा एग्ज़ाम पास करना होगा? cuet का एग्ज़ाम पास करना होगा। अब चलिए इसका पूरा नोटिफिकेशन समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप cuet का एग्ज़ाम पास नहीं करते हैं, और cuet का एग्ज़ाम कौन लेता है? एनटीए लेता है। एनटीए का फुल फॉर्म है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। भारत सरकार ने एक एजेंसी बना रखी है जो एग्जाम कंडक्ट करेगी, यूजीसी के अंदर काम करता है नेट एनटीए। एनटीए किसके अंदर काम करता है? यूजीसी के अंदर। यूजीसी का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। यूजीसी ही जो सारे यूनिवर्सिटी को मॉनिटर करता है। सारे यूनिवर्सिटी को मॉनिटर करने के लिए जो संस्थान बनाया गया है उसको हम लोग बोलते हैं यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। जैसे आप इलेवन ट्वेल्व पढ़ते थे तो आप या तो CBSE का स्टूडेंट होगा, या तो आईसीएसई का स्टूडेंट होगा, या तो कोई स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट। जैसे Jharkhand का बच्चा Jharkhand बोर्ड का स्टूडेंट कहलाता था, बिहार का बच्चा बिहार बोर्ड का स्टूडेंट कहलाता था। अब जब आप ट्वेल्थ पास हो गए हैं उसके बाद कोई CBSE बोर्ड नहीं, जो CBSE बोर्ड वाले भी लोग हैं जो इनका मीडियम इंग्लिश है वो अब CBSE बोर्ड के नहीं रहे, अब वो सारे स्टूडेंट जो है वो यूजीसी के स्टूडेंट बन जाते हैं, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के स्टूडेंट बन जाते हैं, और यूजीसी के अंडर चलता है यूनिवर्सिटी। तो यूनिवर्सिटी यूजीसी क्या किया है, अपने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए एक अलग से एजेंसी बना रखा है जिसका नाम दे दिया है एनटीए। क्या नाम दिया है? एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। और ये पूरे भारत में जितने एग्ज़ाम होते हैं, जैसे नेट का जो एग्ज़ाम होता है लेक्चररशिप के लिए वो भी एनटीए लेता है, जो बड़े बड़े एग्जामिनेशन होते हैं वो एनटीए लेता है। धीरे धीरे जो हम लोग नीट और जेई की बात करते हैं तो नीट और जेई का एग्जाम भी एनटीए ही धीरे धीरे कंडक्ट कर रहा है और आने वाले समय में नीट जेई भी अलग से नहीं होगा, इसी तरह से सीयूईटी के अंदर ही होगा, उसको भी सीयूईटी के अंदर लाने का प्रयास किया जा रहा है। तो सीयूईटी का हो गया common university entrance test, common university entrance test CUET का फुल फॉर्म है। यहाँ लिखा है subject inviting online applications for common university entrance test CUET PG 2024। जो लोग 2024 से 26 सेशन में पीजी करना चाहते हैं, 2024 से 26 सेशन में पीजी करना चाहते हैं तो उन्हें सीयूईटी का एग्जाम पास करना जरूरी होगा। बिना सीयूईटी का एग्जाम पास किए वो किसी भी देश के किसी भी यूनिवर्सिटी में अब ग्रेजुएशन नहीं, सॉरी, अब आप पीजी नहीं कर सकते, अब वो मास्टर डिग्री नहीं कर सकते। तो क्या है, कब तक फॉर्म भरने का last date है, कितना पैसा लगेगा, कैसे फॉर्म भरना चाहिए, कैसे सब्जेक्ट का चॉइसिंग करना चाहिए, सब कुछ हम लोग बताएंगे। एक दो वीडियो लगातार जाएगा जिसमें आपको एक एक करके सब कुछ बताया जाएगा। तो आज हम नोटिस का वीडियो बना रहे हैं। नोटिस में यहाँ साफ लिखा है कि National Testing Agency has been mandated by the Ministry of Education and UGC to conduct common university entrance test for admission into post graduate programs in central universities and other participating universities, institutions, organizations on autonomous colleges. चाहे वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो स्टेट यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो इंस्टीट्यूशन हो, चाहे ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे ऑटोनोमस कॉलेजेस हो, सब में एडमिशन के लिए आपको सीयूईटी का एग्जाम पास करना होगा। जो कौन लेता है, एनटीए लेता है। एनटीए किसके आधार पर लेता है, तो ministry of education and UGC के गाइडलाइन के आधार पर लेता है। आगे लिखा है कि CUET, CUET will provide a single window opportunity. CUET क्या करता है, क्या है सीयूईटी भाई, पूरे देश में सीयूईटी क्यों देना जरूरी है? बोलता है सीयूईटी एक ऐसा चांस है जो कि सिंगल विंडो प्रोवाइड करता है। सिंगल विंडो मतलब है कि देश का कोई भी छात्र इस एग्जाम को पास करके देश के किसी भी बड़े यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए आप अप्लाई कर सकता है। ये नहीं, पहले होता था मार्क्स के आधार पर कि किसी बच्चे का मार्क्स कम आया तो उसका एक किसी, किसी जगह पे एडमिशन नहीं होगा, ऐसा नहीं है। आपको सबको बराबर अपॉर्चुनिटी मिलता है। सीयूईटी का पर्पस ही है कि बराबर मौका मिले पूरे देश के सारे बच्चों को, जिसके अंदर टैलेंट होगा, जो एंट्रेंस निकालेगा उसका एडमिशन होगा। क्यों हम पैरवी और क्यों हम मार्क्स के आधार पर एडमिशन ले? अब सोचिए कि कोई मार्क्स के आधार पर एडमिशन लेता था, किसी का ज़्यादा नंबर आ गया, चीटिंग वूटिंग करके ज़्यादा नंबर ला दिया, उसका एडमिशन हो जाता था। जो टैलेंटेड पर्सन रहता था उसका एडमिशन नहीं होता था। तो इससे बढ़िया ये है कि आज बराबर मौका मिला हुआ है, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिला हुआ हर कैंडिडेट को। अगर आपके अंदर दम है तो आप जाइए ना दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़िए, आपके अंदर दम है तो आप जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में पढ़िए, आपके अंदर दम है तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में पढ़िए। आप अपना एंट्रेंस निकाल के आप किसी भी देश के किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं। ये नहीं सोचना है, अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप कहीं भी पढ़ सकते हैं। ये सिंगल विंडो सिस्टम देता है, सिंगल विंडो अपॉर्चुनिटी देता है to students seeking admission in central universities और other participating organisation include state university, deemed university, private universities across the country. कहीं भी वो पढ़ सकता है। एक सिंगल अपॉर्चुनिटी है, आप एक एग्जाम लिखिए और देश के किसी भी यूनिवर्सिटी में आप अपने चॉइस से पढ़ सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको उस यूनिवर्सिटी का जो क्राइटेरिया है उतने मार्क्स को ला के उसमें आपको अपने अपना मार्क्स, अपना नंबर लाना पड़ेगा और अपना स्थान बनाना पड़ेगा।
Online submission of application from website जो है 26 दिसंबर से ये शुरू हुआ है। 26 दिसंबर 2023 से ये स्टार्ट हो गया है और ये एप्लीकेशन last date देख लीजिएगा, शुरू हो गया वो तो ख़त्म हो चुका अभी कुछ दिन। 24 जनवरी 2024 तक इसका last date है फॉर्म भरने का, याद रखना। जो लोग पीजी करना चाहते हैं याद रखिएगा, सीयूईटी का फॉर्म भरेंगे 24 जनवरी 2024 तक वो फॉर्म भर लेंगे, है ना। ग्यारह पी एम मतलब रात साढ़े ग्यारह बजे तक, तो उतना, उतना इंतजार नहीं करना आपको। और बोलता है last date of successful transaction of fee, fee जमा करने का last date है 25 तक। अगर आप 24 को भर लेते हैं तो सेम डे फी नहीं जमा कर होगा, तो 25 को आप जमा, जमा कर सकते हैं, ठीक है। 25 तारीख तक आप जमा कर सकते हैं रात तक। बोलता है correction in particulars application form on the website only. बोलता है कि अगर करेक्शन करना है तो करेक्शन का डेट है 27 से 29 तक। अगर कोई गलती भरा गया और उसको बाद में करेक्शन करना चाहते हैं तो 27 से 29 तारीख तक करेक्शन का डेट है, जहाँ पे आप अपना करेक्ट कर सकते हैं। उसमें भी आपको हम बताएंगे सारा चीज़ करेक्ट नहीं कर सकते हैं, कुछ करेक्शन का ऑप्शन देता है, सारा कुछ करेक्ट नहीं हो सकता। एडवांस सिटी इंटीमेशन, आपको पहले से सिटी के बारे में जानकारी मिल जाएगा कि कहाँ पे परीक्षा होनी है, वो आपको 4 मार्च 2024 को, देखिए एनटीए एकदम सिस्टम से काम करता है, कुछ भी लेट नहीं करेगा, सब सिस्टमेटिक करेगा। 4 मार्च को आपको बता देगा कि आपका परीक्षा किस सिटी में, किस शहर में होने वाला है। एडमिट कार्ड डाउनलोड आप 7 मार्च से कर सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन कहाँ से है? 7 मार्च से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, याद रखना आपको। तो 7 मार्च से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन है 11 मार्च से 28 मार्च के बीच में एग्जामिनेशन हो सकता है। ये पूरा का पूरा डेट अनाउंस कर दिया है, 11 मार्च से लेके और 28 मार्च के बीच में आपका एग्जाम होगा। आंसर की जो है वो 4 अप्रैल को चैलेंज किया जा सकता है, यानी आंसर की वो जारी कर देगा। इससे पहले 4 अप्रैल से पहले आंसर की जारी कर देता है और आप चैलेंज कर सकते हैं 4 मार्च तक। और ड्यूरेशन शिफ्ट जो है 1 घंटा 45 मिनट का एग्जाम होगा, 105 मिनट का एग्जाम होगा, 3 शिफ्ट में एग्जाम होगा। अब आपको शिफ्ट ध्यान देना है कि शिफ्ट 1 पड़ता है, शिफ्ट 2 पड़ता है, शिफ्ट 3 पड़ता है, नहीं 1 घंटा 45 मिनट का एग्जाम होगा और 3 शिफ्ट में एग्जाम होगा, है ना। जरूरी नहीं तीनों शिफ्ट आप ही को देना, आपका एक शिफ्ट में पड़ेगा, किसी को दूसरे शिफ्ट में, किसी का तीसरे, क्योंकि संख्या ज़्यादा रहती है, पूरे देश के स्टूडेंट है ना, तो ज़्यादा लोग हैं, इसलिए तीनों शिफ्ट में परीक्षा होगी, तो आपका किसी एक शिफ्ट में पड़ेगा। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन बोलता है will be announced later on the website, बाद में इसको वेबसाइट पर हम लोग अनाउंस कर देंगे कि कब टाइमिंग रहेगा, कितना बजे से स्टार्ट होगा, ये बाद में अनाउंस कर देगा। वेबसाइट है, इसको आप चेक कर लीजिएगा, W W W dot N T A dot A C dot in, H T T P, ठीक है, P G C U E T dot Samarth dot A C dot in, ये दो वेबसाइट है जहाँ पे आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जहाँ पे सारी जानकारियाँ आप ले सकते हैं। तो ये पूरा complete information C U E T P G के लिए दे दिया 2024 के लिए, जो आपको जाना चाहिए। नीचे लिखा है the candidates are requested to undertake the corrections very carefully. बोलता है कि स्टूडेंट के लिए रिक्वेस्ट किया जाता है कि वो करेक्शन बहुत सावधानी से करे, as no further chance of correction will be provided. दोबारा फिर नहीं मिलेगा आपको। देखिए किस किस में नहीं मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे ये लिखा ना करेक्शन में, देखिए यहाँ पे स्टार बनाया हुआ है, तो ये स्टार में लिखा है कि एक बार आप फॉर्म भर दिए, एक बार फॉर्म भर दिए, गलती हो गई, कुछ करेक्शन आप कर लिए, तो जो दोबारा करेक्शन कर रहे हैं वो बहुत सावधानी से करिए, क्योंकि तू तीसरा बार करेक्शन नहीं, एक बार फॉर्म भरे एक बार करेक्शन देगा, उसके बाद कोई करेक्शन नहीं, उसके बाद जो भर गया सो भर गया। यही बात यहाँ लिखा है कि एक बार फॉर्म भरे वहाँ गलती कर दिया, फिर करेक्शन किए तो फिर करेक्शन में गलती कर दिया, तो सोचेगा दोबारा करेक्शन मिले, ये चांस नहीं है। वहाँ साफ लिखा है कि दोबारा फर्दर कोई भी चांस नहीं मिलेगा। Information about the eligibility, scheme of exam, exam centres, exam timing, exam fee, procedure for applying ETC are contained in the information bulletin, ठीक है, hosted on the website NTA. NTA के वेबसाइट में ये सब डाला हुआ है कि कितना पैसा लगेगा, कब एग्जाम होगा, सारा का सारा डाला हुआ है। Candidate who are desirous for applying for the exam may go through the information bulletin and apply online exam pgcutsamarth.ac.in only during the period of 26/12/2023 से लेके 24/11 तक, जो कि हम लोग अभी देख चुके हैं। For any queries clarification candidate can call NTA help desk. ये देखो एनटीए का हेल्प डेस्क है, इस पर आप फ़ोन कर सकते हैं अगर कोई क्वेरी है तो। और अगर आपको दिक्कत है तो एनटीए का जो ये वेबसाइट है यहाँ पे मेल लिख सकते हैं, राइट कर सकते हैं, ईमेल आईडी ये है, तो आप ये भी आईडी लिख सकते हैं, यहाँ पे ईमेल मेल कर सकते हैं। ये हमारे इसके जो है डायरेक्टर उनका नंबर है, सॉरी सिग्नेचर, और ये हेल्पलाइन नंबर एक और दिया हुआ है, वेबसाइट हेल्पलाइन नंबर है। अगर आप चाहेंगे तो इस हेल्पलाइन नंबर और इस वेबसाइट पर जो कि यहाँ ऑलरेडी दिया हुआ है, देख लीजिएगा, ये सेम नंबर है ना, तो यहाँ पे यही सेम नंबर है और ये सेम वेबसाइट है यहाँ पे। तो ईमेल भी कर सकते हैं आप और नंबर भी आपके पास दिया, आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इसके लिए जारी रहिए। अब इसके पूरा, इसका पूरा डिटेल सिलेबस हम लोग अगले एक वीडियो बनाएंगे और उसमें आपको पूरा डिटेल सिलेबस समझाएंगे कि क्या-क्या पढ़ना है, आखिर कितने सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। तो आपको हम बता दें कि यहाँ पे तीन सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे, तीन सब्जेक्ट आपको चुनने होंगे। तो चलिए हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे कि कौन-कौन सा सब्जेक्ट है आर्ट्स के लिए, कॉमर्स के लिए और साइंस के लिए, उसको बोलते हैं सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कैसा होना चाहिए। तो जल्द ही दूसरा वीडियो आएगा, इंतजार कीजिए और आप अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, क्योंकि कोई भी बच्चा छूटे नहीं, सबके भविष्य की बात है। बच्चे को जानकारी नहीं रहती, उसको लगता है कि हम जब पूरा ग्रेजुएशन पास करेंगे तब ना सोचेंगे कि पीजी कहाँ करना है। भाई आप पहले सोचना होगा, दुनिया एडवांस हो गई है, लोग पहले सोचने लगा है। शादी विवाह से पहले pre shooting, pre wedding shoot कर लेता है, शादी विवाह से पहले फोटो, फोटो शूट कर लेता है, तो यहाँ भी पहले सोचना पड़ेगा। पहले नहीं सोचोगे चलेगा नहीं। आजकल शादी विवाह से पहले सोच लेता है बच्चा कब करेंगे, तो यहाँ पहले सोच के रखना पड़ेगा, तभी आप आगे बढ़ोगे। इसलिए पहले सोचो, ज़्यादा बेटर है। आप इस डेट तक अपना एग्जाम ये जो ऑनलाइन फॉर्म है वो फिलअप कर दो, अगर आप पीजी के लिए इंटरेस्टेड हो तो। Thank you.